Hello hi this is Naeem. तो आज हम फाइनली कर रहे हैं इफ़ेक्ट्स के ऊपर बात कि जो मैं इफ़ेक्ट्स यूज़ करता हूँ वो आपको चाहिए, वो आपको कैसे मिलेंगे। और मुझे बहुत सारे ऐसे डीएम आ रहे हैं और कमेंट्स आ रहे हैं कि हमको जो इफ़ेक्ट्स है वो बाय करना है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप इसको कैसे बाय कर सकते हो और कैसे यूज़ कर सकते हो, उसका पूरा जो प्रोसेस है मैं आपको आज बताने वाला हूँ। तो मैं आपको जो ये इफ़ेक्ट है ये गूगल ड्राइव लिंक के थ्रू दूँगा, तो ये आप कैसे यूज़ कर सकते हो मैं आपको उसका जो बेसिक है मैं आपको बताना चाहूँगा। जैसे कि ये मैंने जो इफ़ेक्ट्स है ये डाउनलोड करके मेरे जो वर्क में जहाँ से मैं ज़्यादा एक्सेस करता हूँ मैं वहाँ पे मैं इसको रखना पसंद करता हूँ। जैसे कि आप इसको डेस्कटॉप पे भी रख सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने एक बहुत ही अच्छा सा इसका एक प्रॉपर एडिटिंग के लिए जो जो प्रोसेस रहता है उस हिसाब से, जैसे कि इफ़ेक्ट हो गया, लोगो हो गया, म्यूज़िक फॉर एडिट हो गया, इस तरीके से मैंने जो चीज़ें वो क्रिएट करके रखे हैं। तो मैं आपको जो ट्रांजिशन आज इंट्रोड्यूस करा रहा हूँ उसका नाम है simple title and transition version 2.1। तो ये वाला ट्रांजिशन आपको कैसे यूज़ करना है, तो जैसे ही मैं आपको गूगल ड्राइव की लिंक दूंगा, इस तरीके से जो आपको फ़ाइल है ये ओपन होगी। टोटल दो सौ एम बी की फ़ाइल है ये, आप देख सकते हो। इसमें बहुत सारे टाइटल्स भी हैं, ये टाइटल्स आप इंपोर्ट कर सकते हो। मैं इसका भी आपको प्रोसेस बता देता हूँ कि आपको कैसे इंपोर्ट करना है। तो आपको जाना है वर्क स्पेस में, विंडो वर्क स्पेस, और जाना है यहाँ पे ग्राफिक्स, कैप्शंस एंड ग्राफिक्स में, और यहाँ पे आपको प्लस का साइन दिखेगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एक पॉपअप हो जाएगा यहाँ पे ऑटोमेटिकली। इसको यहाँ पे आप ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो और इसको कर सकते हो। मैं सिलेक्ट करता हूँ फोर्टी फोर, ज़ीरो फोर्टी फोर, और मैंने यहाँ पे जो है इसको सिलेक्ट कर दिया है। तो ये जो है मेरे पास आप देख सकते हो टाइटल ज़ीरो फोर फोर ये मेरे पास आ गया है। आपको मैं बताना चाहूँगा टोटल कितने टाइटल्स है, फिफ्टी टाइटल्स हैं। ये फिफ्टी टाइटल्स आप जो है यूज़ कर सकते हो ईजीली। यहाँ पे मुझे लिखना है Wedding By Naim. स्पीड पे मैं यहाँ पे डाल देता हूँ जो कि रेड में आएगा अभी, और इसको थोड़ा सा हमको स्केल डाउन स्केल अप, यहाँ पे आपको सारे कंट्रोल्स मिल रहे हैं। आप देख रहे हो यहाँ पे सारे आपको जो है कंट्रोल्स हैं वो मिल रहे हैं। तो जैसे कि अभी ये हो गया, तो मैंने यहाँ पे इसको स्केल डाउन कर दिया, स्केल अप कर दिया, थोड़ा थोड़ा बहुत पोजीशंस आगे पीछे कर दिए, और फिर से यहाँ पे मैं जो नईम है उसको कम डाउन करता हूँ, थोड़ा थोड़ा स्केल डाउन करता हूँ, पोजीशन वगैरह इसको सेट कर सकते हैं। आप देख सकते हो ये जो बेसिक है आप इसमें 50 टाइटल्स के साथ ये कर सकते हो। या आपको कपल का नाम डालना है तो आप कपल का नाम भी आप इसमें यूज़ कर सकते हो, जैसे भी आपको यूज़ करना है आप यूज़ कर सकते हो। तो पहले तो हमने ये की टाइटल की बात, फिर मैं वर्क स्पेस में जाता हूँ, इस वर्क स्पेस में जाके इसको, इसका जो मोड है वो चेंज करता हूँ एडिटिंग में। तो पहले तो मैं यहाँ पे आता हूँ और यहाँ पे एक बिन बना लेता हूँ। आप बिन बना सकते हो कंट्रोल बी से और मैक के लिए कमांड बी से, और यहाँ पे मैं इसको नाम देता हूँ इफ़ेक्ट्स टू। तो इसको मैं डबल क्लिक करके यहाँ पे ओपन करता हूँ।
और मैं इस तरीके से जो आपको जैसे आप डाउनलोड करोगे तो इस तरीके से आपको ये दिखाई देगा। इसको मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ और जैसे मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा ये मैसेज मेरे पे पॉपअप आ जाएगा। तो इंपोर्ट इंटायर प्रोजेक्ट पे आपको क्लिक करना है, बाकी कोई भी ऑप्शन पे क्लिक नहीं करना है और इसको कर देता हूँ मैं ओके। ये थोड़ा बहुत टाइम टेकिंग प्रोसेस है, ये हो जाएगा। जैसे ही मैं यहाँ पे इंपोर्ट किया, यहाँ पे मेरे पास सारा इंपोर्ट होके मिल गया है। इफ़ेक्ट्स टू में आप देख सकते हो इस साइड में इंपोर्ट हो गया है। बट यहाँ पे क्या है, इसका जो डेटा है, मेन जो फाइल्स है इसके मिसिंग है, तो इसको कैसे कनेक्ट करना है, तो इसको कनेक्ट करना है लोकेट, जहाँ पे भी मैंने इसको सेव किया है, मतलब जहाँ पे इसका जो मेन पाथ है वहाँ पे जाना है आपको। जैसे कि मैंने यहाँ पे अपने हिसाब से जो है वो आ, मैंने इसको आ, रखा है, तो मैं यहाँ पे करता हूँ इसको सर्च। जैसे कि आप अगर डेस्कटॉप पे हो तो आप डेस्कटॉप से डायरेक्ट इसको कनेक्ट कर सकते हो। और मैं यहाँ से इसको करता हूँ सर्च, लोकेट पे जाके यहाँ पे मैं सर्च कर देता हूँ। तो यहाँ पे मेरे पास जो है ये जो क्लिप्स है, जो जो मिसिंग फाइल है यहाँ पे मेरे को आया, इसको मैं ओके कर देता हूँ। तो जैसे ही आप ये प्रोसेस कंप्लीट करते हो तो आपके पास ये जो है एफेक्ट्स का पूरा जो टाइमलाइन है आपके सामने आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा यहाँ पे बहुत सारे इफ़ेक्ट्स हैं। तो ये जो ऊपर जो एसेट्स हैं इसको आपको टच नहीं करना है। आ, अपन स्टार्ट करेंगे कैमरा से। तो आप कैमरा पे देख सकते हो यहाँ पे वन कैमरा, टू कैमरा। कैमरे के इफ़ेक्ट्स में भी बहुत सारे वैरायटीज़ है, वो आप चेक कर सकते हो आपके हिसाब से। फिर नीचे इलास्टिक है, यहाँ पे आप देख सकते हो आप कैसे यूज़ कर सकते हो। इस हिसाब से साउंड इफ़ेक्ट्स के साथ जो है आपको ये आपको इजीली मिल जाएंगे। और आता है फेड, यहाँ पे आप देख सकते हो फेड का जो इफ़ेक्ट है वो कैसे आएगा यहाँ पे, with sound effect, with sound effect आएगा ये। और यहाँ पे फ्लैश और फेड वर्टिकल, तो इस हिसाब से जो है इसके इफ़ेक्ट्स हैं यहाँ पे। और हम जाते हैं फिल्म में, फिल्म में आप देख सकते हो इस टाइप के इफ़ेक्ट्स हैं और फ्लेयर्स। और यहाँ पे आता है ग्लास, चेक कर सकते हो आप। तो ये ग्लास के इफ़ेक्ट्स हैं। आपको सिर्फ इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। आप जैसे ही ड्रैग एंड ड्रॉप करोगे यहाँ पे देखिए बहुत अच्छा ये इफेक्ट बन रहा है यहाँ पे। जैसे आप सिर्फ ड्रैग एंड ड्रॉप करना है आपको बस, और आपका जो इफ़ेक्ट है वो रेडी हो जाएगा और आपके एडिटिंग को 20% फास्ट कर देगा। तो आप ये देख सकते हो ग्लिच इफेक्ट, बहुत सारे यहाँ पे ग्लिच इफेक्ट्स हैं, आप देख सकते हो। और आता है लाइट स्लीक, ये बहुत ही यूज़फुल है स्लो सॉन्ग के पे।
और ऑफसेट, ऑफसेट डाउन, और यहाँ पे आता है पैन, पैन इफेक्ट भी आप यूज़ कर सकते हो। और पर्सपेक्टिव, पर्सपेक्टिव के हिसाब से ये हो जाएगा। और यहाँ पे आरजीबी भी है, चेक कर सकते हो। आरजीबी भी लाइक ग्लिच टाइप आपको इफेक्ट मिल जाएगा, बट बढ़िया काम करता है आरजीबी भी। जो शेक इफेक्ट है ये बहुत ही बढ़िया है, मैं बहुत यूज़ कर सकता हूँ। जैसे कि ये वाला मेरा फेवरेट इफेक्ट है, जूम आउट, थोड़ा बहुत शेक करके जूम आउट करता है। यहाँ पे जूम इन भी आपको इफेक्ट मिलेगा। और ऑल डायरेक्शन, ये भी बढ़िया इफेक्ट है। तो इस तरीके से जो इफ़ेक्ट है ये आपको मिल जाएंगे। इसमें ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। मैंने आपको पूरा प्रोसेस भी बता दिया है। और ये भी इफेक्ट देख सकते हो आप, ऐसा गोल घूमता है। ये भी इफ़ेक्ट आप देख सकते हो, ये भी बहुत ही यूज़फुल इफ़ेक्ट है। और स्प्लिट करके इफ़ेक्ट है, वो भी मैं आपको बताना चाहूँगा। ये स्प्लिट करके इफ़ेक्ट है, स्लाइस जैसे कट होता है उस हिसाब से ये क्लिप को कट करके एक अलग कर देता है, जैसे मेरे इसमें साइड से, तो ये भी एक बढ़िया है। और आता है स्ट्रेच इफेक्ट, ये भी देख लेना आप, स्ट्रेच कर देता है क्लिप को। और ये स्ट्रोब इफेक्ट एक बार चेक कर लेना, ये स्ट्रोब इफेक्ट है, इसे बहुत इफेक्ट है यहाँ पे स्ट्रोब में भी। रैप इफेक्ट देख लीजिए, ये ये भी बहुत बढ़िया इफेक्ट है, रैप इफेक्ट। सारे के सारे इफेक्ट आपके हो सकते हैं। आपको बस मिनिमम जो चार्जेस है का जो मेन प्राइस है मैं आपको बताऊंगा। आप मुझे डीएम कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो, और मुझे फॉलो कीजिए, लाइक कीजिए ऐसे और वीडियोस के लिए। यूट्यूब पे भी आप मुझे सब्सक्राइब कर सकते हो। और ऐसे और वीडियोस के लिए लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, ये वीडियो को सेव कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा आपके दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you for watching.